Welcome to Edneet. घर गृहस्थी व बॉडी केयर से रिलेटेड जानकारी के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। नीचे दिया गया रेड बटन दबाकर ये फ्री है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसी सब्जी बनाने जा रहे हैं जिसे हम फ्रिज में पंद्रह दिन तक स्टोर कर सकते हैं। यह है राजस्थान में बनाई जाने वाली सांगरी की सब्जी। इसके लिए हमें चाहिए सांगरी। ये बाज़ार में इस तरह से ड्राई फॉर्म में मिलती है। पहले हम सांगरी को साफ़ कर लेंगे। इसमें तिनके होते हैं, उन्हें निकाल लें। सांगरी को पाँच से छः घंटों के लिए पानी में सोक कर देंगे। ये उबली हुई सांगरी है जिसमें से हमने पानी निकाल दिया है। मैंने यहाँ पर 100 ग्राम ड्राई सांगरी ली जो लगभग दो कप है। इसे ओवरनाइट पानी में सोक किया और फिर कुकर में एक विसल लगवा ली। कुकर में विसल लगवाते समय हमने इसमें सिर्फ एक चौथाई चम्मच हल्दी डाली। इसके अलावा हमें चाहिए एक तेज़पत्ता, दो सूखी हुई लाल मिर्च, दो लौंग, आधा चम्मच अमचूर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच सौंफ, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला व दो से तीन पिंच हींग, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, नमक, सरसों का तेल व किशमिश। Let us start. एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तीन टेबलस्पून सरसों का तेल डाल लेंगे। सांगरी की सब्जी में ऑयल ज़्यादा यूज़ होता है। तेल गर्म हो जाने पर हम इसमें एक तेज़पत्ता डाल लेंगे, दो से तीन चुटकी हींग डाल लेंगे। हींग के रोस्ट हो जाने पर हम इसमें दो लौंग डाल लेंगे, दो सूखी लाल मिर्च डाल लेंगे। अगर आप तेज़ मिर्च खाते हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच सौंफ भून लेंगे, आधा चम्मच जीरा भून लेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच अमचूर व 10 से 12 किशमिश डालकर भून लेंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी व थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे। मैंने यहाँ कम मिर्च डाली है, वैसे सांगरी की सब्जी में मिर्च तेज़ रखी जाती है। मसालों को कुछ सेकंड्स भूनने के बाद हम इसमें उबली हुई सांगरी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब आखिर में हम इसमें नमक डाल लेंगे। मैं यहाँ पर आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल लें। एक बार हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे मसाले पूरी सब्जी में अच्छे से फैल जाएं। अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। इससे मसाले इसमें अंदर तक अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएंगे।
बीच बीच में सब्जी को हिला लें, नहीं तो सब्जी जल जाएगी। सब्जी को लो फ्लेम पे पकाते हुए मुझे लगभग पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि सब्जी ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसे बिना ढके हुए दो से तीन मिनट के लिए और पकाएंगे, जिससे ये अच्छी तरह से तेल छोड़ देगी। सब्जी रेडी हो गई है। अब गैस बंद कर लेते हैं। इसे आप रोटी, पूरी व परांठे के साथ सर्व करें। इसे बनाकर 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके रखा जा सकता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.